हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel LGR study में। दोस्तों, आज का वीडियो जो है बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज हम लोग यहाँ पे पटलिपुत्रवैभवम् का क्या करेंगे, हिंदी अर्थ जानेंगे। लाइन बाय लाइन यहाँ पे हम Sanskrit पढ़ेंगे और उसका हिंदी में क्या अर्थ होगा वो बताएंगे आप लोगों को। आपको बता दें कि इससे पहले हम पहला जो चैप्टर है आपका मंगलम, उसका कर चुके हैं, ठीक है। तो आप लोग यदि अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप लोग प्ले लिस्ट में जा करके उस वीडियो को भी देख सकते हैं, ठीक है। तो आज दूसरे चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आप लोग को फिर से हम बता दें कि दोस्तों आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ पे लाइन बाय लाइन यहाँ पे हिंदी आप लोगों को बताने वाले हैं और हिंदी जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है ये पिछले वीडियो में भी हमने बताया था, फिर से आपको बता दें कि आपके बोर्ड एग्जाम में जो प्रश्न पूछे जाएंगे, चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो या सब्जेक्टिव, दोनों ही आपके वहाँ पे हिंदी में होंगे और जवाब भी आपको वहाँ पे हिंदी में ही देना होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपका जो बुक है वो Sanskrit में है, जो बहुत सारे बच्चे ठीक से पढ़ भी नहीं पाते हैं, जो पढ़ पाते हैं वो सही में उसका अर्थ क्या होता है वो समझ नहीं पाते हैं। तो हिंदी में आपको वहाँ पे क्या करना है, उत्तर देना है। इसलिए सभी चैप्टर का हिंदी में उसका कहानी हो या कविता अर्थ समझ में आना चाहिए, तभी आप बोर्ड परीक्षा में सभी प्रश्नों का उत्तर दे पाएंगे, वरना नहीं दे पाएंगे। तो यह वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। लाइन बाय लाइन यहाँ पे हम Sanskrit पढ़ेंगे, उसका हिंदी बताएंगे और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि किस पॉइंट से आपका कौन सा प्रश्न बनेगा। जब आप इस चैप्टर का हिंदी में अर्थ समझ जाएंगे तो बहुत सारे ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव आपके क्या होंगे, खुद ब खुद यहाँ पे सॉल्व हो जाएंगे, आपको विशेष कुछ करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं यहाँ पे पटलिपुत्रवैभवम् चैप्टर यहाँ से शुरू करते हैं। देखिए पटलिपुत्रवैभवम् पाठ का जो नाम है दोस्तों वो दो शब्दों से बना हुआ है, एक पाटलिपुत्र, दूसरा वैभवम, ठीक है। तो पाटलिपुत्र का जो अर्थ होता है दोस्तों आपको बता दें, पाटलिपुत्र पटना का ही प्राचीन नाम है, ठीक है, प्राचीन नाम है। पटना का पुराना नाम क्या है, पाटलिपुत्र है। जहां तक बात है वैभवम का, तो वैभवम का मतलब होता है संपदा। क्या होता है, संपदा। वैभव का मतलब संपदा होता है, या आप सरल शब्द में इसकी बात करें तो विशेषता होता है। क्या होता है, विशेषता। तो पाटलिपुत्रवैभवम् यानी कि पाटलिपुत्र का हम लोग क्या करने वाले हैं, विशेषता देखने वाले हैं। क्या था पाटलिपुत्र, आज क्या है पाटलिपुत्र, इसके ढाई हजार वर्षों का इतिहास देखेंगे शुरू से लेके आज तक। तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए। आपको पहले ही हमने बता दिया है कि इसका हिंदी जानना आप लोगों के लिए बहुत ही जरूरी है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। चलिए यहाँ पे पहला लाइन पढ़ते हैं। बिहार राजस्य राजधानी नगरम पाटलिपुत्रम सर्वेषु कालेषु महत्वम धारयत। यानी कि बिहार राजस्य, देखिए बिहार राजस्य यानी कि बिहार राज्य की, ठीक है, बिहार राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र, सर्वेषु सभी काल, सर्वेषु कालेषु यानी कि सभी कालों में, महत्वम धार्यत, अपना महत्व रखता है, ठीक है। बिहार राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र जो है वो सभी कालों में अपना एक अलग महत्व रखता है। जैसे हम लोग बोलचाल की भाषा में बोलते हैं ना कि वो जो लड़का है, वो जो लड़का है वो सब दिन से क्या है, सब दिन से पढ़ने में तेज है, सब दिन से, यानी कि सब दिन से पढ़ने में तेज है। उसी प्रकार से पाटलिपुत्र जो है दोस्तों वो सब दिन से ही इसका क्या है, एक अलग महत्व रहा है। सभी कालों में क्या है, इसका एक अलग ही महत्व रहा है, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं अगले लाइन की ओर। यहाँ पे अगला लाइन देखिए कि अस्य इतिहास सार्ध सद्वय वर्ष परिमिति वर्तते। इसका इतिहास जो है ढाई हजार वर्ष पुराना है, ठीक है, ढाई हजार वर्षों का इसका इतिहास है। चलिए देखिए यहाँ पे अत्र धार्मिक क्षेत्रम, राजनीतिक क्षेत्रम, उद्योग क्षेत्रम च विशेषण ध्यान आकर्षकम, यानी कि इसका धार्मिक क्षेत्र, राजनीतिक क्षेत्र और उद्योग क्षेत्र, ठीक है, ये तीनों आकर्षण का केंद्र है यहाँ का पाटलिपुत्र का, ठीक है। वैदेशिका यात्रीन मेगास्थनीज फाह्यान ह्वेनसांग इत्सिंग प्रभृत्य पाटलिपुत्रस्य वर्णनम स्व स्व स्मरण ग्रंथेषु चक्रु, यानी कि विदेशी यात्री जो था मेगास्थनीज, फाह्यान, ह्वेनसांग, इत्सिंग, ये सब क्या किया था, पाटलिपुत्र का वर्णन अपने अपने ग्रंथों में किया है, ठीक है। पाठ्य अस्मिन् पाटलिपुत्र वैभवस्य सामान्य परिचय वर्तते। इस पाठ में पाटलिपुत्र के वैभव का सामान्य परिचय दिया गया है, जिसको अभी हम लोग क्या करेंगे, पढ़ेंगे। अब यहाँ से आपका क्या होता है, पाठ शुरू होता है। चलिए देखिए दोस्तों, ये जो है, ये चित्र जो दिया गया है, आप बताइए क्या चीज़ का चित्र है। तो आपको बता दें दोस्तों, ये गोल घर है जो पटना में स्थित है, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग का पाठ शुरू होता है और हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, लाइन बाय पढ़ेंगे, लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे और इसका हिंदी जानेंगे और याद रखने की क्या करेंगे, कोशिश करेंगे। याद हो ही जाएगा क्योंकि इस तरह से आपको बताएंगे कि याद हो ही जाएगा। तो इसको क्या करेंगे हम लोग आराम से देखते चलेंगे और याद रखेंगे, ताकि इससे जो भी प्रश्न आए एग्जाम में वो आसानी से हम लोग उसका आंसर दे पाए, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे पढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पे है प्राचीनेषु भारतीयेषु नगरेष्वनैतम पाटलिपुत्रम अनुगंगम वत्सद्विचित्रम महानगरम भूवव। यहाँ पे देखिए कि प्राचीनेषु भारतीयेषु यानी कि प्राचीन भारतीय नगरों में पाटलिपुत्र क्या हुआ, पाटलिपुत्रम अनुगंगम वत्सद्विचित्रम महानगरम भुवव, यानी कि प्राचीन भारतीय नगरों में पाटलिपुत्र गंगा नदी के किनारे अवस्थित एक अद्भुत महानगर हुआ, ठीक है। फिर से एक बार हम लोग पढ़ लेते हैं, देखिए प्राचीनेषु भारतीयेषु नगरे स्वनैतम पाटलिपुत्रम अनुगंगम वत्सद्विचित्रम महानगरम भुवव। प्राचीन भारतों में जितने भी नगर हुए उन सबों में गंगा नदी के किनारे अवस्थित पाटलिपुत्र जो है वो एक अद्भुत नगर हुआ, ठीक है। यहाँ पे अगला लाइन है कि तद विषये दामोदर गुप्तो नाम कवि कुटनीम ताख्य काव्य कथयति। इसके विषय में दामोदर गुप्त नाम के कवि अपने पुस्तक कुटनीम ताख्य में कहते हैं।
तो आपका यहाँ से एक प्रश्न बन गया, देखिए कि कुटनीम ताख्य जो है उसके रचयिता कौन है, तो आपको याद रखना है दामोदर गुप्त, ठीक है। तो इसके विषय में, किसके विषय में, पाटलिपुत्र के विषय में दामोदर गुप्त नाम के कवि अपने पुस्तक कुटनीम ताख्य में कहते हैं, क्या कहते हैं, अस्ति महितल तिलकम सरस्वती कुलगृहम महानगरम नामना पाटलिपुत्रम परिभूत पुरंदरम स्थानम। इस पंक्ति के वास्ते यहाँ पे दामोदर गुप्त जी कहना चाहते हैं कि इस पृथ्वी पर का परिभूत पुरंदरम स्थानम यानी कि इंद्रालय को कहा जाता है। किसको? इंद्रालय को। तो इस पृथ्वी पर इंद्रालय को भी जीतने वाला तिलकभूत विद्वानों का घर सरस्वती गृह, सरस्वती कुलगृह महानगर पटना के रूप में क्या होता है, जाना जाता है। आपको बता दें दोस्तों कि प्राचीन काल में अनेकों ऐसे विद्वान थे जो पटना में आकर के शिक्षा ग्रहण किए और उन्होंने पूरे दुनिया में क्या की, ख्याति प्राप्त की। आगे हम ये भी बताएंगे आपको, ठीक है। तो चलिए देखिए आगे बढ़ते हैं, आगे उन विद्वानों का नाम भी लेंगे यहाँ पे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए यहाँ पे इतिहासे श्रूयते यत् गंगाया तीरे बुद्ध काले पाटलिग्राम स्थितः आसीत्। इतिहास से हम लोग को ये जान पड़ता है, यानी कि इतिहास से श्रूयते, इतिहास से यह जान पड़ता है कि बुद्ध काल में गंगा नदी के किनारे क्या था, पाटलिग्राम था। आज का जो पटना है वो बुद्ध काल का क्या था, पाटलिग्राम था। बुद्ध काल में इस पटना का क्या नाम था, पाटलिग्राम था, ठीक है। और यहाँ पे देखिए यत्र च भगवान बुद्ध बहुकृत्व समागत, यानी कि यहाँ पे भगवान बहुतों बार, बहुकृत्व मतलब बहुत बार बार आए। इतिहास से जान पड़ता है कि बुद्ध काल में गंगा नदी के किनारे क्या था, पाटलिग्राम था, जहाँ पे भगवान बुद्ध बहुत बार आया करते थे, ठीक है। आगे देखिए, आगे पढ़ते हैं यहाँ पे कि तेन कथित मस्ति यत ग्रामोयम महानगरम भविष्यति। उन्होंने कहा था कि यह जो ग्राम है, कौन सा ग्राम, पाटलिग्राम, यह महानगर होगा। क्या होगा, महानगर होगा। किंतु कलहस्य अग्निदाहस्य जलपुरस्य च भयात सर्वदा क्रांत भविष्यति, यानी कि जब पाटलिग्राम था तो भगवान बुद्ध वहाँ पे बहुत बार आए थे और उन्होंने वहाँ पे कहा था कि यह जो गांव है, कौन सा गांव, पाटलिग्राम, वो एक दिन महानगर होगा, लेकिन किंतु लेकिन वो कलह से, अग्नि से और जल से सदा क्या रहेगा, सर्वदा क्रांता, सर्वदा भयात क्रांता, ठीक है। यानी कि इस इन चीज़ों का वहाँ पे पाटलिग्राम में भय बना रहेगा इन सब चीज़ों से। फिर देखिए आगे है कि कालांतरे पाटलिग्राम एवं पाटलिपुत्र मिति कथ्यति, यानी कि कालांतर में पाटलिग्राम ही पाटलिपुत्र कहा जाने लगा, ठीक है, पाटलिग्राम को ही पाटलिपुत्र कहा जाने लगा। अगला लाइन देखिए यहाँ पे कि चंद्रगुप्त मौर्यस्य काले अस्य नगरस्य शोभा रक्षा व्यवस्था च अति उत्कृष्ट सदिशि यूनान राजदूतः मेगास्थनीज संस्मरणेषु निरूपयति।
यूनान के राजदूत मेगास्थनीज यहाँ पे आए थे, उन्होंने अपने संस्मरण में क्या लिखा है कि चंद्रगुप्त मौर्य काल के समय में यहाँ का, कहाँ का, पाटलिपुत्र का जो रक्षा व्यवस्था था वो काफ़ी ही अति उत्कृष्ट था, बहुत ही अच्छा था, ठीक है। इसके बाद आगे लिखा गया है कि अस्य नगरस्य वैभवम प्रियदर्शनी अशोकस्य समये सूत्रा समृद्ध, यानी कि अस्य नगरस्य, इस नगर का वैभव प्रियदर्शी अशोक, अशोकस्य मतलब अशोक के समय में, ठीक है, सूत्रा, सुत्राम समृद्ध, काफी समृद्ध हुआ। किसके समय में? इस नगर का वैभव प्रियदर्शी अशोक के समय में काफी समृद्ध हो गया था। चलिए देखिए अगला यहाँ पे बोला गया है कि बहुकालम पाटलिपुत्रस्य प्राचीन सरस्वती परंपरा प्रावर्तत इति राजशेखर स्वकाव्य मीमांसा नाम के कवि शिक्षा प्रमुखे ग्रंथे सादरम स्मरति, यानी कि कि प्राचीन काल से ही पाटलिपुत्र में विद्वता, सरस्वती परंपरा यानी कि विद्वता का भंडार रहा है, ठीक है। यहाँ पे विद्वत परंपरा प्राचीन काल से ही पाटलिपुत्र में चला आ रहा है। यह किन्होंने कहा है? राजशेखर जी कहे हैं, किसमें? अपने पुस्तक में, काव्य मीमांसा में। किसमें? काव्य मीमांसा में। आपसे प्रश्न पूछा भी जाता है कि काव्य मीमांसा के लेखक कौन है, तो राजशेखर। आपसे पूछा जाए, ये भी पूछा जा सकता है कि राजशेखर के द्वारा लिखी गई पुस्तक कौन सी है, काव्य मीमांसा, या फिर तीन ऑप्शन कोई और दे देंगे तो उसमें से आपको क्या चुनना होगा, काव्य मीमांसा। चलिए अगले आगे बढ़ते हैं। देखिए काव्य मीमांसा में जो उन्होंने एक लाइन लिखी है वो यहाँ पे भी दिया गया है, वो भी हम लोग पढ़ते हैं। अत्रोप वर्ष वर्षावि पाणिनि पिंगलावि वयाढ़ी वररुचि पतंजलि इह परीक्षिता ख्यातिमुप जगमुह, ठीक है। यानी कि ये हो गया कि अत्रोप वर्ष वर्षा भी वर्षों तक, ठीक है, कई वर्षों तक यहाँ पे पाणिनि, पिंगल, वयाढ़ी, ठीक है, वररुचि, पतंजलि, ये सब क्या किए, अध्ययन किए और यहीं से परीक्षिता यानी कि परीक्षित होकर, शिक्षित होकर, यहीं से मतलब शिक्षा ग्रहण करके और फिर उन लोगों ने क्या किया, पूरे विश्व में अपना नाम किया था, ठीक है। ये बात कौन लिखे हैं? ये लिखे हैं राजशेखर जी, किसमें? काव्य मीमांसा में, ठीक है। चलिए अगले आगे देखते हैं। आगे यहाँ पे दिया गया है कतिपयेषु Sanskrit ग्रंथेषु पुराणादिषु पाटलिपुत्रस्य नामांतरम पुष्पपुरम कुसुमपुरम वा प्राप्यते। कतिपयेषु मतलब कहीं कहीं, ठीक है, कहीं कहीं जब आप प्राचीन ग्रंथ पढ़ेंगे, पुराना पुराना ग्रंथ पढ़ेंगे, पुराण वगैरह पढ़ेंगे, तो उसमें देखेंगे कि पाटलिपुत्र का जो नाम है वो पुष्पपुर दिया गया है, कुसुमपुर दिया गया है। तो ये सब क्या है, पटना का प्राचीन नाम है। ये जब आप पुराना पुराने ग्रंथों को पढ़ेंगे, प्राचीन Sanskrit ग्रंथ को पढ़ेंगे, तो वहाँ पे पटना का क्या नाम आपको मिलेगा, पुष्पपुर मिलेगा, कुसुमपुर मिलेगा, ठीक है। तो ये सब आपको देखने को मिलेगा। आपसे एग्जाम में भी पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा पाटलिपुत्र का पुराना नाम है, तो याद रखेंगे पुष्पपुर और कुसुमपुर। अन्येन ज्ञायते यत् नगरस्यास्य समीपे पुष्पानां मूलम उत्पादनं भवति स्म, यानी कि जब आप पुराने ग्रंथ को पढ़ते हैं या पुराण वगैरह सबको पढ़ते हैं तो उसमें आप देखते हैं कि इसका जो प्राचीन नाम है पटना का पुष्पपुर और कुसुमपुर है। इससे ये ज्ञात होता है, अन्य ज्ञात यानी कि इससे ये ज्ञात होता है कि पाटलिपुत्र के समीप प्राचीन काल में पुष्प का उत्पादन बहुत अधिक मात्रा में किया जा रहा होगा, ठीक है, जाता होगा। भवती अस्म। इसके बाद देखिए आगे है कि पाटलिपुत्र मिति शब्दों अपि पाटल पुष्पा नाम पुतलिकार चनामाश्रित्य प्रचलति, यानी कि और ये पाटलिपुत्र शब्द जो है वो भी इसी के सहारे क्या हुआ है, प्रचलित हुआ है। आपको बता दें कि पाटलिपुत्र शब्द जो है दोस्तों वो पाटल पुष्पा नाम यानी कि पाटल, पाटल शब्द से बना है। किससे? पाटल से। और आपको बता दें कि ये पाटल शब्द जो है दोस्तों, पाटल शब्द का मतलब होता है पुष्प की पंखुड़ी। क्या होता है? पुष्प की पंखुड़ी। तो पुष्प की पंखुड़ी पाटल का अर्थ हो गया और इसी से बना है आपका पाटलिपुत्र। तो आप देखिए, आप, आप भी दिमाग लगा सकते हैं कि प्राचीन में इसका नाम था पुष्पपुर, कुसुमपुर, फिर आगे जाके पाटलिपुत्र बना, उसमें भी क्या है, उसमें भी आपको यहाँ पे पुष्प का साथ दिख, मिलता दिख रहा है, ठीक है। तो इससे यह ज्ञात हो रहा है कि प्राचीन समय में पाटलिपुत्र के समीप क्या है, पुष्प का उत्पादन अधिक मात्रा में हुआ करता था, ठीक है। आगे देखिए, आगे यहाँ पे है कि शरत काले नगरे अस्मिन् कुमोदी महोत्सव इति महान समारोह गुप्त वंश शासन काले अति प्रचलति, यानी कि शरत काल में इस नगर में, ठीक है, शरत काल में इस नगर में कुमोदी महोत्सव नाम का समारोह काफी प्रचलित था। किसके शासनकाल में? गुप्त वंश के शासनकाल में कुमोदी महोत्सव नाम का एक समारोह हुआ करता था, ठीक है। तत्र सर्वे जना आनंद मग्ना अभुवन, और उस समारोह में सभी लोग क्या हो जाते थे, आनंद, आनंद मुग्ध हो जाते थे एकदम से। उसके बाद है यहाँ पे कि संप्रति दुर्गा पूजा अवसरे तादृशः एव समारोह दृश्यते, और उसी कौमुदी महोत्सव समारोह के समान आजकल का क्या होता है, दुर्गा पूजा आपको देखने को मिलता है। जैसा आजकल आप लोग दुर्गा पूजा का जो स्वरूप देखते हैं, दृश्य देखते हैं, सेम उसी प्रकार से प्राचीन काल में पाटलिपुत्र में कौमुदी महोत्सव मनाया जाता था। किसके शासनकाल में मनाया जाता था, इससे आपको ये भी आपको पूछा जा सकता है, तो गुप्त वंश के शासनकाल में। किस काल में मनाया जाता था, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, शरत काल में। ये सब आप देख लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। काल चक्रवसाद यद्यपि मध्य काले पाटलिपुत्रम वर्ष सहर्ष परिमितम जीर्णताम अनुभूतम अनुभूत। काल चक्रवसाद यानी कि समय परिवर्तन के कारण आपका ये पाटलिपुत्र जो है मध्य काल में हजार वर्ष, एक हजार वर्ष तो वर्षों तक क्या हुआ, एकदम से अंधकार युग में रहा ये पाटलिपुत्र, किसी प्रकार का कोई विकास नहीं हुआ, एकदम श्रीहीनता, ठीक है। देख रहे हैं जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे जीर्णताम अनुभूत, ठीक है, एकदम से श्रीहीनता में रहा। यहाँ से क्या हो रहा था, किसी प्रकार का कोई विकास का कार्य नहीं हो रहा था पाटलिपुत्र में। मध्यकाल का एक, एक हजार वर्ष ऐसा चला कि एकदम से अंधकार युग छाया हुआ था पाटलिपुत्र में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आगे लिखा गया है कि तस् संकेतः अनेकेषु Sanskrit ग्रंथेषु मुद्रा राक्षसादिषु लभ्यते। मध्यकाल में जो ये एकदम से यहाँ पे विकास का कार्य जो ठप पड़ गया था, ठीक है, इसका संकेत हम लोग को कहाँ से मिलता है? तस् संकेत। जब आप संस्कृत, बहुत सारे संस्कृत ग्रंथों को पढ़ेंगे, मुद्रा मुद्रा राक्षस को पढ़ेंगे, तो उसमें इसका संकेत दिया गया है कि मध्यकाल का ऐसा एक समय आया था जिसमें क्या हुआ था, पाटलिपुत्र एकदम से श्रीहीनता में रहा, किसी प्रकार का कोई वहाँ पे कोई वहाँ पे विकास का कार्य क्या हुआ, नहीं हुआ। आगे यहाँ पे देखिए कि आगे लिखा गया है कि मुगल वंश काले अस्य नगरस्य समुद्धारो जाता, और मुगल वंश उसके बाद क्या हुआ, मुगल वंश का शासन आया और इस नगर का फिर से समुद्धारो जाता, इस नगर का क्या हुआ, पाटलिपुत्र का फिर से उद्धार हुआ। आगे की आंग्ल शासन काले च पाटलिपुत्रस्य सुतरां विकासो जाता, और आंग्ल शासनकाल यानी कि आंग्ल शासनकाल यानी कि अंग्रेजों के शासनकाल में, किसके शासनकाल में, अंग्रेजों के शासनकाल में इस नगर का, किस नगर का, पाटलिपुत्र का एकदम से समुद्धार हो जाता, यानी कि संपूर्ण रूप से क्या हुआ, उद्धार हुआ और काफ़ी विकास का कार्य अंग्रेज के शासनकाल में भी पटना में हुआ। उसके बाद यहाँ पे है कि नगर मिंदम मध्य काले एव पटनेति नामना प्रसिद्धिम गात, यानी कि यानी कि जब देखिए कि मुगल काल में इसका विकास होने लगा, फिर अंग्रेज काल में बहुत ही क्या हुआ, पूर्ण रूप से उद्धार, जिसको बोलते हैं उद्धार कर दिया मुगलों ने, तो बहुत ही अधिक मात्रा में यहाँ पे क्या हुआ, विकास हुआ। उसी मध्यकाल में पाटलिपुत्र का नाम पटना क्या हुआ, पटना के नाम से प्रसिद्ध हो गया, प्रसिद्धिम गाता, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे है कि अयम च शब्द पतनमिति शब्दात निर्गत, और यह शब्द कौन सा शब्द, पटना जो है वह एकदम अंधकार की ओर चला गया था, पतन की ओर चला गया था। और यह समय कितना दिन तक रहा था, हजार वर्ष रहा था। एक बहुत बहुत बड़ा समय होता है हजार वर्ष, ठीक है। तो इतना दिन क्या हुआ था, एकदम पतन की ओर चला गया था। तो वहीं से जब इसका फिर से उद्धार हुआ तो उसी पतन शब्द से क्या बना, आगे पटना बना, ठीक है। यहाँ लिखा है कि नगरस्य पालिका देवी पटन देवी थी अद्यापि पूज्यते, और नगर की पालिका देवी जो है आज भी वो पटन देवी के नाम से, किसके, पटन देवी के नाम से पूजी जाती है, ठीक है। जब आप पटना जाइएगा तो पटन देवी के दर्शन के लिए जरूर जाइएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए आगे यहाँ पे और लिखा गया है कि संप्रति पाटलिपुत्रम पटना नाम नगरम अति विशालम वर्तते बिहारस्य राजधानी च आसीत्। और आज जो ये पटना का स्थिति है काफ़ी विशाल हो चुका है पटना, और बिहार की क्या है, बिहार की राजधानी भी है अभी। बिहार की राजधानी क्या है अभी, पटना ही है ना। तो बिहार की राजधानी भी है और पटना नगर जो है वो काफ़ी ही विकसित हो चुका है, विशाल हो चुका है, वही यहाँ पे लिखा गया। आगे देखिए, आगे लिखा गया है कि अनुदिनं नगरस्य विस्तार भवति, और अनुदिन मतलब दिन प्रतिदिन, ठीक है, दिन प्रतिदिन इस नगर का विस्तार ही हो रहा है। क्या हो रहा है, विस्तार ही हो रहा है, फल फूल रहा है ये नगर। अस्य उत्तरस्याम दिशि गंगा नदी प्रवहति, और इसके उत्तर दिशा में, कौन सी दिशा में, इसके उत्तर दिशा में गंगा नदी प्रवाहित होती है, यानी कि गंगा नदी बहती है। तो आपसे प्रश्न ये भी पूछा जाता है ऑब्जेक्टिव में कि गंगा नदी पटना के किस दिशा में बहती है, तो आपको याद रखना है उत्तर दिशा में, ठीक है। अस्य उत्तरस्याम दिशि गंगा नदी प्रवहति, यानी कि गंगा नदी पटना के उत्तर दिशा में बहती है। आगे देखिए, आगे लिखा है कि तस्य उपरि उसके ऊपर, किसके ऊपर? गंगा नदी के ऊपर। गांधी सेतुर्नाम एशिया महादेशस्य दीर्घतम सेतु किंच रेलयान सेतुरपि निर्मीयमानो वर्तते। और तस्य ऊपर, यानी कि उसके ऊपर, किसके ऊपर? गंगा नदी के ऊपर गांधी सेतु के नाम से एशिया महादेश का सबसे, एशिया महादेश से दीर्घतम सेतु, एशिया महादेश का सबसे दीर्घतम सेतु, सबसे बड़ा सेतु जो है है किसके ऊपर? गंगा नदी के ऊपर। और रेलयान सेतु भी क्या है? निर्माणाधीन है, वो भी बन रहा है। आगे यहाँ पे लिखा गया है कि नगरी अस्मिन उत्कृष्ट संग्रहालय, उच्च न्यायालय, सचिवालय, गोलगृहम, तारामंडलम, जीविकोद्यानम, मौर्यकालिक अवशेष, महावीर मंदिरम इत्येते दर्शनीय सन्ति। यानी कि नगरे अस्मिन, यानी कि इस नगर में, किस नगर में? पटना में उत्कृष्ट संग्रहालय आपको देखने को मिलेगा, उच्च न्यायालय हाई कोर्ट, पटना हाई कोर्ट, सचिवालय, गोलगृह यानी कि गोलघर, तारामंडल, जीविकोद्यानम, चिड़ियाघर, ठीक है, और मौर्य काल का जो अवशेष है ये सब कुछ वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ महावीर मंदिर भी देखने को मिलेगा जब वहाँ पे आप जाएंगे। यहाँ देखिए आगे है कि प्राचीन पटना नगरे सिख संप्रदाय से पूजनीय स्थलम दशम गुरु गोविंद सिंह से जन्म स्थानम गुरु रेती नामना प्रसिद्धम वर्तते। प्राचीन पटना नगर में, ठीक है, सिख संप्रदाय के दसवें गुरु जो थे, दसम गुरु, दसवें गुरु जो थे गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थान है। और वो जन्म स्थान, उनका जो जन्म स्थान है वो अभी किसके नाम से प्रसिद्ध है? गुरुद्वारा, गुरुद्वारा के नाम से क्या है? प्रसिद्ध है। आगे यहाँ पे देखिए, आगे लिखा गया है कि तत्र देश्यास्य तीर्थयात्रिणः दर्शनार्थमायान्ति, ठीक है, यहाँ देश भर के तीर्थयात्री दर्शन के लिए आते हैं। कहाँ? गुरुद्वारा में। गुरुद्वारा में देश भर के तीर्थयात्री दर्शन के लिए आते हैं, ठीक है। आगे देखिए, आगे और यहाँ पे दिया गया है कि एवं पाटलिपुत्रम प्राचीन कालात् अधावधि विभिन्नेषु क्षेत्रेषु वैभवं धारयति, सर्वं च संकलित रूपेण संग्रहालय दर्शनीयमिति, ठीक है। यानी कि इस तरह पाटलिपुत्र जो है प्राचीन काल से आज तक विभिन्न क्षेत्रों में वैभव धारण कर रहा है, ठीक है। और इस सब का यदि संकलित रूप आपको देखना हो तो संग्रहालय में, कहाँ पे? पटना संग्रहालय में जाकर के आप इन चीज़ों को देख सकते हैं जो कि दर्शनीय है, ठीक है। देखिए यहाँ पे कि पर्यटन मानचित्र नगर मिंदम महत्वपूर्णम, और परिवहन के मानचित्र पर यह नगर प्रमुख नगर है। कौन सा नगर? पाटलिपुत्र। तो दोस्तों आज हमारा यह पाटलिपुत्र क्या हो रहा है? समाप्त हो रहा है। तो आज के क्लास में हम लोगों ने पाटलिपुत्र को पूर्ण रूप से समझने का प्रयास किया है। उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में, तब तक LGR Study देखते रहिए और खुश रहिए।